मंडोली जेल में बुधवार की रात काफी ज्यादा डरा हुआ नजर आया ओलंपियन सुशील कुमार। दरअसल सुशील कुमार उस वक्त काफी ज्यादा इमोशनल हो गए। जेल प्रशासन ने सुशील कुमार को फोन पर उनके परिवार वालों से बातचीत करने की इजाजत दी। चार मई की रात सागर धनखड़ मामले की घटना के बाद से सुशील को एक जगह से दूसरी जगह भागता रहा और इस दौरान उसे अपने परिवार वालों से बात करने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिला था। खबरों की माने तो जेल से अपने घर पर बात करने के दौरान सुशील कुमार काफी ज्यादा इमोशनल हो गया और उसकी आंखों से आंसू निकल आए। हालांकि सुशील ने खुद को संभालने की कोशिश की। दस से पंद्रह मिनट की हुई इस बातचीत के दौरान सुशील ने परिवार वालों के सदस्य का हालचाल पूछा। जेल अधिकारियों ने बताया कि कोरोना महामारी को लेकर अभी कैदियों को उनके परिवार वालों से मुलाकात बंद है। ऐसे में कैदियों को फोन से हफ्ते में दो बार बात करने की इजाजत मिलती है। बृहस्पतिवार को नियम के मुताबिक सुशील कुमार को भी उसके परिवार वालों से बात करने का मौका दिया गया था। next nine life से रजनी की रिपोर्ट।